हाँ, अस्सलाम वालेकुम जी, अहमद फ़ुरकान बात कर रहा हूँ मैं। तो मैंने सोचा कि एक वीडियो बना दूँ डेडिकेटेड जिसके अंदर ट्रेनिंग का एक ओवरव्यू दे दूँ कि ट्रेनिंग में आप क्या सीखेंगे और इसके अंदर क्या क्या चीज़ें इंक्लूडेड हैं कि जस्ट कोर्स के कंटेंट्स जो हैं वो इनफ नहीं है। मैंने सोचा कि ट्रेनिंग के बारे में भी बता दूँ, ठीक है जी। बेसिकली ये ट्रेनिंग जो ये बेसिकली ब्लू प्रिंट है हमारा, जो हम लोग फॉलो करते हैं अपने Shopify स्टोर को स्टैब्लिश करने के लिए, ठीक है। तो जो आपने जे वी एम स्टोर आपने ऐड में भी देखा होगा, वो भी इसी इन्हीं फुटप्रिंट को इसी फुटप्रिंट को फॉलो करते हुए बनाया गया था, जो कि फ्लिप हो चुका है अब, ठीक है। तो जो ट्रेनिंग है बेसिकली इसके अंदर ए टू जेड सब कुछ इंक्लूडेड है। मतलब at the end of the training आपको ऐसी कोई चीज़ नहीं होगी जो आपको Shopify Dropshipping से रिगार्डिंग पता ना हो, ठीक है जी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इसके अंदर आपका बेसिकली बजटिंग है और माइंडसेट है कि आपका क्या माइंडसेट होना चाहिए अगर आपने Shopify Dropshipping करनी है, उसके लिए क्या प्री रिक्विजिट्स हैं। सेकेंडली बजट एंड कॉस्ट, ठीक है, इसमें बहुत डिटेल के अंदर डीप डाउन एनालिसिस करके बताया कि क्या क्या आपकी कॉस्टिंग होगी, क्या आपका बजट होना चाहिए और किस तरीके से आपको प्रोडक्ट टेस्टिंग के अंदर क्या बजट आपका लगेगा और अपने जो है प्रॉफिटेबिलिटी अपनी कैसे निकालनी है। अच्छा, बिजनेस सेटअप के अंदर आ जाते हैं। बिजनेस सेटअप के अंदर बेसिकली ऑब्वियसली पाकिस्तान में हमें इशू होता है पेमेंट गेटवेज़ का, तो मैंने बहुत डिटेल के साथ सब कुछ बताया है कि आपने क्या क्या प्रिकॉशंस लेनी है अपनी सस्पेंशंस को अवॉइड करने के लिए, कि जो आपके पेमेंट गेटवेज बने हुए हैं पेपल और स्ट्राइप, उनको अवॉइड करने के लिए क्या क्या प्री रिक्विजिट्स होने चाहिए, ठीक है। इसके अंदर बहुत डिटेल से बताया गया है, बल्कि आपको स्टेप बाय स्टेप परफॉर्म करके बताया कि आपने यूके की एलटीडी कैसे बनानी है, उसके बाद आपने वीपीएस कौन सा बाय करना है, कैसे बाय करना है, एड्रेस किधर से परचेज़ करना है, जो फ़ोन नंबर है वो कहाँ से परचेज़ करना है, मतलब लेजिटिमेट वेबसाइट्स जो हैं वो मैंशनड है, वाइज की फॉर्मेशन है, पेपॉल फॉर्मेशन है, ठीक है जी। अगर आपका पेपॉल का एरर आ जा आ गया, ये आप साथ साथ अपडेट होती रहती है ट्रेनिंग वक्त के साथ साथ जो जो इश्यूज़ आते हैं, ठीक है। तो ये वक्त के साथ साथ हम इसको अप अपग्रेड करते रहते हैं, ऐसा नहीं है कि बस बना के छोड़ दी, तो ये साथ साथ अपग्रेड होती रहती है, ठीक है जी। तो पेपॉल की क्रिएशन है, स्ट्राइप की क्रिएशन है, उसके अलावा जो क्वेश्चन आंसर जो कि जनरल क्वेश्चन आंसर्स हैं स्टूडेंट्स के, वो शेयर किए हुए हैं कि पेमेंट गेटवे से रिलेटेड कि वो क्या क्या है, ठीक है जी। अब उसके बाद आ जाते हैं प्रोडक्ट हंटिंग के ऊपर। प्रोडक्ट हंटिंग का बेसिकली ये थ्री पार्ट्स के अंदर एक ही मेथड को एक्सप्लेन किया गया है। बेसिकली आपको जो प्रोडक्ट है ना वो देखनी आनी चाहिए कि उसके अंदर क्या क्या चीज़ें आपने देखनी है। प्रोफेशनली हम लोग एक प्रोडक्ट के अंदर क्या क्या चीज़ें, क्या क्या प्री रिक्विजिट्स देख रहे होते हैं और कौन सी ऐसी प्रोडक्ट है जिसको देख के पता चल जाए कि हाँ भाई ये वो प्रोडक्ट है जिसके ऊपर पैसे फेंकना बनता है, जिसको हम टेस्ट कर सकते हैं, ठीक है, प्रोफेशनली, ठीक है जी। तो ये उसका मेथड एक्सप्लेन किया हुआ है, तकरीबन उसके अंदर प्रैक्टिकली हंट करके बताई हुई है प्रोडक्ट के, दो या तीन प्रोडक्ट्स हंट की हुई हैं प्रैक्टिकली कि ऐसे प्रोडक्ट हंटिंग होती है। इस ट्रेनिंग के अंदर थ्योरेटिकल कुछ भी नहीं है, हर चीज़ प्रैक्टिकली इंप्लीमेंटेड है, ठीक है। जो भी चीज़ है वो मैंने ऐसा नहीं कहा कि आप कर लो, मैंने पहले खुद की है, साथ समझाया है और फिर कहा कि ऐसे करनी है, ठीक है।
अब ये प्रोडक्ट हंटिंग से रिलेटेड जो भी आपके नॉर्मल जनरल क्वेश्चंस होते हैं वो भी सारे शेयर किए हुए हैं। अच्छा, अब स्टोर क्रिएशन आ जाती है उसके बाद। स्टोर क्रिएशन के अंदर A to Z store creation है, ठीक है, कि स्टोर को हमने पूरे का पूरा क्रिएट कैसे करना है, इवन साइन अप, ठीक है, ज़ेनड्रॉप की फुलफिलमेंट कैसे अटैच करनी है, और ओवरऑल समराइज़ करके बताया कि आपको क्या क्या चीज़ें चाहिए, ठीक है जी। फिर आ जाइए प्रोडक्ट पेजेस के ऊपर। प्रोडक्ट पेजेस के ऊपर बेइंतहा का फोकस किया है, क्यों? क्योंकि आपका प्रोडक्ट पेज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, जो भी कस्टमर है वो सीधा आपके प्रोडक्ट पेज के ऊपर लैंड करता है, तो वो हाईली ऑप्टिमाइज होना चाहिए, ठीक है ना जी। <clears throat> तो इसके अंदर आपका थीम का प्रोडक्ट पेज है जो कि आपके Shopify थीम के ऊपर होता है, और एक वो प्रोडक्ट पेज होता है जो जो जिसके ऊपर आप ऐड रन कर रहे होते हो जिस प्रोडक्ट के। दोनों की जो ऑप्टिमाइजेशन है बहुत डिटेल के अंदर यहाँ बताई हुई है, ठीक है जी। आ, उसके बाद आ जाए स्टोर सेटिंग्स एंड एप्लीकेशंस, जो जो हम सेटिंग्स और एप्लीकेशंस वगैरह यूज़ करते हैं आ, सारी वो सारी की सारी यहाँ पे शेयर की हैं, ठीक है। अच्छा, उसके बाद क्रिएटिव गाइड है, ठीक है। क्रिएटिव गाइड के अंदर बहुत डिटेल से बताया कि आपने फेसबुक का जो ऐड है उसको क्रिएट कैसे करना है, ठीक है, आपने उसका डाटा कलेक्ट कैसे करना है, उसको पूरा उस ऐड को क्रिएट कैसे करना है, उसके अंदर क्या क्या प्री रिक्विजिट्स होने चाहिए, प्रैक्टिकली डेमोन्स्ट्रेट किया अपनी प्रोडक्ट्स के थ्रू, उस उनके जो जो एड्स हैं वो क्लियर कट डिस्प्ले किए हैं कि भाई ये एक अच्छा ऐड है, उसकी मैंने एंगेजमेंट शो कराई है कि भाई ये इस अच्छे ऐड की एंगेजमेंट ऐसी होती है, ठीक है। तो प्रैक्टिकली हर चीज़ बताइए। तो वीडियो ऐड को क्रिएट कैसे करना बहुत डिटेल से उसकी गाइड है। उसके बाद डेमोज हैं कि विनिंग एड सेट को, विनिंग क्रिएटिव कौन सा होता है और लूजिंग क्रिएटिव कौन सा होता है, ताकि आपको कंपैरिजन करके पता चले कि आपको क्या चीज़ें अवॉइड करनी है, ठीक है। तो इसके अंदर क्रिएटिव की भी पूरी गाइड मौजूद है कि प्रोफेशनली हम लोग कैसा वीडियो ऐड बनाते हैं, ठीक है जी। उसके बाद बहुत मेजर पोर्शन आ जाता है फेसबुक एडवर्टीजमेंट का। इसके अंदर बहुत डिटेल से जो मेरा सेवन फिगर का स्टोर है उसकी एक एक चीज़, एक एक कैंपेन, ठीक है, और एक एक प्रोडक्ट की कैंपेन को डिस्कस की है। तो इसके अंदर पूरी की पूरी गाइड मौजूद है कि आपने फेसबुक का पिक्सल जो है उसको कैसे क्रिएट करना है, उसको ऑप्टिमाइज़ कैसे करना है, बिजनेस मैनेजर कैसे बनाना है, मतलब ज़ीरो से लेके एंड तक आपको पूरी की पूरी गाइडेंस मौजूद है, ठीक है। इसके अंदर फेसबुक के ऐड के अकाउंट के सस्पेंशन का बहुत इशू होता है, वो भी हमने एड्रेस किया बहुत डिटेल में, उसके सोल्यूशन भी बताएं कि अगर वो सस्पेंड हो जाए तो आपने क्या करना है। प्रैक्टिकली जो हमारे कुछ तजर्बों से मिले हैं, कुछ आप कह लो कि पर्सनल एक्सपीरियंस से हमने कुछ चीज़ें निकाली हैं, अगर आप वो इम्प्लीमेंट करोगे तो आपके ऐड अकाउंट सस्पेंड नहीं होगा। अगर सस्पेंड हो जाते हैं फिर क्या करना है वो भी सोल्यूशन दिया हुआ है, ठीक है जी। उसके बाद जो बिजनेस मैनेजर सारी इंटीग्रेशन मैं आपको बता चुका हूँ। बाकी जो इसके अंदर हमारे आप ये देख सकते हो जे वी एम बिज़नेस, ठीक है, जो हमारे स्टोर की एक एक कैंपेन, एक एक जो उसका एक एक प्रोडक्ट की कैंपेन को डिस्कस किया ओपनली और ट्रांसपेरेंटली, ठीक है। ये आप देख सकते हो यहाँ पे कॉस्ट ऑफ परचेज नज़र आ रही है। पूरा सेशन जो है वो मेरी उस कैंपेन्स के ऊपर है, ठीक है, जो सेवन फिगर स्टोर की कैंपेन्स हैं उसके ऊपर है। मतलब हवा में कोई बात नहीं है, आपको कैंपेन खोल खोल के बताई हुई कि भाई ऐसे आपने कैंपेन रन करनी है, ठीक है। इसी तरह से स्केलिंग का बताया हुआ है कि आपने स्टोर को स्केल कैसे करना है, सेल्स कैसे बढ़ानी है, वो भी डायरेक्टली फ्रॉम कैंपेन्स, ठीक है। मतलब हर चीज़ जो है प्रैक्टिकली बताई हुई है डेमोन्स्ट्रेट करके। बाकी ये सारा कुछ है। उसके बाद स्टोर जो है वो फ्लिप हो चुका है।
उसकी पूरी केस स्टडी यहाँ पे मैंने शेयर की है कि पूरी वो स्टोर फ्लिप कैसे किया, ठीक है, और एक अच्छे स्टोर को मतलब स्टोर को फ्लिप करने के लिए क्या क्या प्री रिक्विजिट चाहिए होते हैं, वो क्या क्या हैं, वो सारे के सारे शेयर किए हैं। अच्छा, how to deal with the shipping delays, ये बाद में वीडियो ऐड हुई थी। मैंने जैसा कि आपको बताया कि कोर्स कॉन्स्टेंटली अपग्रेड होता रहता है। स्टूडेंट्स को जो इशू ज़्यादा अगर मैं देखता हूँ कि अगर उनको थोड़ा सा ज़्यादा इशू फेस हो रहा है किसी एक चीज़ में और वो ट्रेनिंग के अंदर थोड़ी सी कम एक्सप्लेन की गई है, तो उसके ऊपर पूरी एक डेडिकेटेड वीडियो बना देता हूँ। बाकी सपोर्ट यहाँ पे ट्वेंटी फोर सेवन है, हमारे टू थाउजेंड प्लस स्टूडेंट्स जो हैं वो एनरोल्ड हैं और हर जो उन स्टूडेंट्स को बहुत इफेक्टिवली मैनेज करने के लिए मैंने तीन ग्रुप्स के अंदर उनको डिवाइड कर दिया और हर ग्रुप को एक एक सपोर्ट स्टाफ जो मैनेज कर रहा है उन सबको मैं ओवर ओवरसी करता हूँ। जैसे अभी आपके सामने ग्रुप खुला हुआ है, ठीक है, ये मैं आपको दिखाता हूँ, ये फाइव हंड्रेड मेंबर्स से ऑनवर्ड्स का ग्रुप है पेड मेंबर्स का। तो यहाँ पे सपोर्ट जो है भाई आ, ऐसा सीन नहीं है कि आप मैसेज करो और आपको रिप्लाई ना मिले, फ़ौरन से फ़ौरन आपको आ, जो है रिप्लाई मिलता है, ठीक है। यहाँ पे किसी को इग्नोर नहीं किया जाता, ठीक है जी। तो सपोर्ट के ऊपर हमारा बहुत ज़्यादा फोकस होता है। तो गुड लक जी, इंशाल्लाह, see you in training, bye bye.